Hello, welcome back to our YouTube channel which is success with Saurabh. एक बार फिर से आप सबों का स्वागत है आपके अपने चैनल success with sourav पे। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। जैसा आप सब जानते हैं, लास्ट क्लास में हमने class 6 के हिस्ट्री के चैप्टर नंबर 6 को अच्छे से पढ़ते हुए उसको समाप्त किया था। आज हम लोग चैप्टर नंबर 7 को स्टार्ट करेंगे और एक एक पॉइंट को समझते हुए इस चैप्टर को भी समाप्त करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के हम अपने चैप्टर की शुरुआत करते हैं। जैसा आप देख पा रहे हैं, सेवेंथ नंबर का जो चैप्टर है उसे नाम क्या दिया गया है, तो उसे नाम दिया गया है अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। आप सबों ने अशोक के बारे में सुन ही रखा होगा। यहाँ बताने का प्रयास किया गया है कि अशोक एक महान सम्राट कैसे बना। यहाँ बताया गया है कि अशोक जिस राज्य में शासन करता था उसे साम्राज्य क्यों कहा गया, और यहाँ बताया गया कि अशोक के साथ ऐसी कौन सी परिस्थिति उत्पन्न हो गई जिसने उसे मजबूर किया कि वह युद्ध का त्याग कर दे। और भी बहुत सारे चीज़ों की यहाँ पे चर्चा की गई है, हर एक पॉइंट की चर्चा हम लोग करेंगे। इस चैप्टर में जो आपका फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया गया है वह है, हम जिन शेरों के चित्र रुपयों पैसों पर देखते हैं वह सारनाथ के एक विशाल स्तंभ का है। आप सबों ने इस बात को गौर किया होगा कि रुपये पैसों पे चार शेरों के चित्र बने हुए होते हैं, तो वह जो चित्र बना हुआ है उसे लिया कहाँ से गया है, तो यहाँ पे बताया गया है कि वह सारनाथ के एक विशाल स्तंभ का है। क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट है, यह स्तंभ इतिहास के महानतम राजाओं में एक सम्राट अशोक ने बनवाया था। और यह चार शेरों का जो स्तंभ है उसे बनवाया कौन था, तो उसे बनवाया गया था महानतम सम्राट अशोक के द्वारा। ठीक है। नेक्स्ट, अशोक जिस साम्राज्य पर शासन करते थे, अशोक जिस साम्राज्य पे शासन करते थे, अब हम लोग पहले समझ लेते हैं कि अशोक किस साम्राज्य पे शासन करते थे। तो अशोक मौर्य साम्राज्य पे शासन करता था, जिसे मैंने यहाँ पे ब्रैकेट में लिख दिया है। यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है कि अशोक जो महान सम्राट था वह किस साम्राज्य का शासक था, तो आप लोग आंसर क्या करेंगे, वह मौर्य साम्राज्य का शासक था। ठीक है। आगे बताया गया उसकी स्थापना उनके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने लगभग 2300 साल पहले की थी। मतलब यह जो मौर्य साम्राज्य है जिसमें अशोक सम्राट शासन किया करता था, उस मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी, तो अशोक के दादाजी ने, जो थे कौन, तो जो चंद्रगुप्त मौर्य थे, उन्होंने इसकी स्थापना की थी। क्लियर। नेक्स्ट है, चाणक्य या कौटिल्य नामक व्यक्ति ने चंद्रगुप्त की सहायता की थी। और जो चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी, उसकी स्थापना में उनका मदद कौन किया था, तो उनका मदद किया था चाणक्य या कौटिल्य नामक एक महान व्यक्ति ने। आगे लिखा गया, चाणक्य के कई विचार हमें अर्थशास्त्र नाम के किताब में मिलते हैं।
एक अर्थशास्त्र नामक पुस्तक है जिसे लिखने वाले कौन है, तो उसे चाणक्य के द्वारा लिखा गया है। और उस पुस्तक में यह बताया गया है या दर्शाया गया है कि चाणक्य के किसी चीज के प्रति किस प्रकार के विचार थे और उन्हीं के बारे में यहाँ पे चर्चा किया गया है आपके इस अर्थशास्त्र नामक बुक में। क्लियर? चलिए, आई होप यहाँ पे जितने पॉइंट्स है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आगे इसके हम हम लोग देखते हैं कि आगे क्या बताया गया है। नेक्स्ट जो आपका इंपॉर्टेंट हेडिंग है वह है वंश, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है डायनेस्टी। अब वंश क्या होता है, डायनेस्टी क्या होता है, वही यहाँ बताया गया है, तो उसको हम लोग देख लेते हैं। यहाँ लिखा गया, जब एक ही परिवार के कई सदस्य एक के बाद एक राजा बनते हैं तो उन्हें एक ही वंश का कहा जाता है। जब लोग एक ही परिवार के, मतलब एक राजा बना, उसका पुत्र फिर से राजा बना, उसका पुत्र राजा बना, तो वही यहाँ बताया गया है कि जब एक ही परिवार के लोग राजा बनते चले जाते हैं तो क्या कहा जाता है, तो कहा जाता है कि वे लोग एक ही वंश के राजा हैं। क्लियर? चलिए, यहाँ लिखा गया नेक्स्ट, मौर्य वंश में तीन महत्वपूर्ण राजा हुए। मैंने अभी आपको बताया था कि मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी, तो चंद्रगुप्त ने की थी। तो मौर्य वंश में तीन महत्वपूर्ण राजा हुए, कौन कौन से, तो फर्स्ट चंद्रगुप्त जिसने मौर्य वंश की स्थापना की, सेकंड बिंदुसार जो कि चंद्रगुप्त का पुत्र था, क्या था, चंद्रगुप्त का पुत्र था। और थर्ड कौन सा है, थर्ड अशोक है जो कि बिंदुसार का पुत्र था और चंद्रगुप्त का पोता था। क्लियर? चलिए, तो वंश में यही बताया गया है। नेक्स्ट जो आपका इंपॉर्टेंट हेडिंग है वह है राज्य साम्राज्य से कैसे भिन्न है। मैंने जब चैप्टर की शुरुआत की थी तो आपको बताया था कि अशोक जिस राज्य में शासन करता था उसे साम्राज्य कहा जाता था। तो उसे साम्राज्य क्यों कहा जाता था उसी का यहाँ पे बताया गया है। यहाँ लिखा गया साम्राज्य राज्यों से बड़े होते हैं। एक राज्य की जो सीमा होती है, एक राज्य में जितनी कैपेसिटी होती है कि इतने लोग वहाँ रह सकते हैं, उसके तुलना में साम्राज्य की कैपेसिटी बहुत अधिक होती है, इसलिए उसे साम्राज्य कहा जाता है। और भाई और क्या है, इसकी रक्षा के लिए बड़ी सेनाओं की आवश्यकता होती है। जैसे राज्य का अगर सीमा छोटा है तो कम सेना में काम चल जाएगा, लेकिन अगर साम्राज्य का सीमा बहुत बड़ा है तो वहाँ पे बहुत अधिक सेनाओं की आवश्यकता होगी। तो वही यहाँ बताया गया कि जब साम्राज्य की रक्षा की बात आती है तो वहाँ बहुत अधिक सेनाओं की आवश्यकता होती है। और क्या है, तो जब बहुत अधिक सेना होंगे तो उनके खर्चे भी अधिक होंगे। और साम्राज्य में जनरली क्या होता था कि जब सेना अधिक रखी जाती थी तो लोगों से टैक्सेस भी अधिक लिए जाते थे। सेना की आवश्यकता की पूर्ति पैसों से होगी और वे पैसे आएंगे कहाँ से, तो जनता के द्वारा दिए गए टैक्सेस से आएंगे। क्लियर? वही यहाँ नेक्स्ट पॉइंट में भी बताया गया है, तथा बड़े सेनाओं में आने वाले खर्चों की भरपाई के लिए बड़े मात्रा में कर वसूले जाते थे। क्लियर?
चलिए, तो यहाँ दो आपके मेन पॉइंट्स थे जो कि आपके क्लियर होंगे, हो गए होंगे। अब हम लोग आगे देखते हैं कि आगे किसके बारे में चर्चा की गई है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट को मैंने नोट करके लिखा हुआ है। यहाँ लिखा गया है, साम्राज्य के नगरों में राजधानी पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला जैसे नगर प्रमुख थे। जो मौर्य साम्राज्य था उसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट नगर शामिल थे? तो पाटलिपुत्र जो कि मौर्य साम्राज्य का राजधानी भी था, सेकंड उज्जैन और थर्ड तक्षशिला। वर्तमान परिस्थिति की बात की जाए तो जो तक्षशिला है वह वर्तमान में पाकिस्तान में है। क्लियर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो आपका टॉपिक है वह है साम्राज्य का प्रशासन। हम मौर्य साम्राज्य की बात कर रहे हैं तो यहाँ बताया गया है कि मौर्य साम्राज्य का प्रशासन व्यवस्था कैसा था, तो इसको भी एक एक करके देख लेते हैं। यहाँ लिखा गया, चूंकि मौर्य साम्राज्य काफी बड़ा था इसलिए अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग ढंग से शासन किया जाता था। मैंने अभी आपको बताया था कि जो साम्राज्य होता था उसका एरिया बहुत बड़ा होता था, इसलिए उसके अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग प्रकार से शासन की व्यवस्था चलती थी। क्लियर। लाइक एग्जाम्पल के लिए देखते हैं, पाटलिपुत्र तथा उसके आसपास के क्षेत्र पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था। जो पाटलिपुत्र था तथा पाटलिपुत्र के इर्द गिर्द के जो एरिया थे उस पे सम्राट का सीधा नियंत्रण होता था। क्यों होता था? तो मैंने आपको बताया कि मौर्य साम्राज्य का राजधानी कौन था, राजधानी कौन सा स्थान था, तो पाटलिपुत्र। तो जो सम्राट होता है वह राजधानी में ही निवास करता है, इसलिए जो राजधानी के इर्द गिर्द का एरिया था या राजधानी में प्रशासन की व्यवस्था को कौन संभालता था, तो सम्राट खुद संभालता था। क्लियर। आगे है, यहाँ से कर इकट्ठा करने के लिए अधिकारियों की नियुक्ति की जाती थी और जो सम्राट के नियंत्रण में जो एरिया होता था वहाँ से कर इकट्ठा करने के लिए अधिकारियों की नियुक्ति की जाती थी और उन अधिकारियों पर नज़र कौन रखता था? हो सकता है कि अधिकारी गलत तरीके से कर इकट्ठा कर ले, तो उन पे नज़र रखने के लिए यहाँ लिखा गया है राजा के जासूस अधिकारियों पर नज़र रखते थे। क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट है, तक्षशिला तथा उज्जैन मौर्य साम्राज्य की प्रांतीय राजधानियों में एक था। मैंने अभी बताया कि तक्षशिला तथा उज्जैन अन्य बड़े नगर थे मौर्य साम्राज्य के, जो कि प्रांतीय राजधानी भी थे। तो वहां पे कैसे शासन व्यवस्था चलती थी? वहां पे शासन व्यवस्था चलाने के लिए वहां पे राजकुमारों को राज्यपाल बनाकर भेजा जाता था। राजकुमार मतलब राजा के पुत्र को वहां पे राज्यपाल बनाकर भेजा जाता था और वही वहां की प्रशासन व्यवस्था को संभालते थे। क्लियर। चलिए अब और कुछ और पॉइंट्स है उसको भी देख लेते हैं। नेक्स्ट जो आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है वह है प्रादेशिक केंद्रों के बीच विस्तृत क्षेत्र थे।
प्रादेशिक केंद्रों के बीच विस्तृत क्षेत्र थे। यहाँ यह कहने का मतलब है, जैसे मैंने आपको बताया मौर्य साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र थी और एक और इम्पोर्टेंट शहर का नाम बताया था, एक और इम्पोर्टेंट नगर का नाम बताया था जो कि था तक्षशिला, और वर्तमान में वह पाकिस्तान में है। तो पाटलिपुत्र और तक्षशिला के बीच के दूरी बहुत अधिक थी और इस इन दोनों के बीच का क्षेत्र बहुत विस्तृत रूप से फैला हुआ था। तो वही यहाँ कहा गया है कि प्रादेशिक केंद्रों के बीच विस्तृत क्षेत्र थे। इस इलाके में मौर्य शासक सिर्फ मार्गों एवं नदियों पर नियंत्रण रखने का प्रयास करते थे और इन दो इंपॉर्टेंट नगरों के बीच का जो क्षेत्र था, यहाँ पे केवल मौर्य शासक क्या प्रयास करते थे कि आने जाने के मार्ग एवं नदियों पे उनका नियंत्रण हो ताकि वे आसानी से आवागमन कर सके। क्लियर? वही यहाँ लिखा गया है जो कि आवागमन के लिए महत्वपूर्ण थे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट को मैंने नोट करके लिखा हुआ है, वह है अर्थशास्त्र में कहा गया है कि उत्तर पश्चिम कंबल के लिए अर्थशास्त्र का मतलब मैंने अभी आपको पीछे आप बताया था कि अर्थशास्त्र पुस्तक जो था वह किसके द्वारा लिखा गया था, तो चाणक्य के द्वारा लिखा गया था। तो उसी अर्थशास्त्र में यह बताया गया है कि जो उत्तर पश्चिम का एरिया था वह कंबल के लिए बहुत ही प्रसिद्ध था और दक्षिण भारत सोने एवं कीमती पत्थरों के लिए बहुत अधिक प्रसिद्ध था। क्लियर? और अंत में लिखा हुआ है, अंत में जंगल वाले इलाके आते थे, यहाँ रहने वाले लोग काफ़ी हद तक स्वतंत्र थे और जंगल वाले इलाके में जो लोग रहा करते थे वे लोग मौर्य साम्राज्य से काफ़ी हद तक खुद को स्वतंत्र रख पाए थे। क्लियर? आई होप यहाँ पे जितने भी पॉइंट्स हैं आपका क्लियर हो गया होगा। तो आज के सेशन को हम यहीं तक रखते हैं। आपका चैप्टर बहुत बड़ा है, अभी और भी इसके पार्ट्स आएंगे, लेकिन आज के सेशन को यहीं तक रखते थे रखते हैं। अगर आपको यह सेशन अच्छा लगा होगा तो वीडियो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।